नमस्ते, आज मैं आप लोगों को प्रदूषण की समस्या पर मैं निबंध पढ़ाने जा रही हूँ। प्रदूषण क्या है और प्रदूषण पर किस तरह से निबंध लिखा जा सकता है, तो बहुत ही सटीक ढंग से इसमें लिखा गया है। किसी भी एग्जाम में अगर प्रदूषण की समस्या पूछा जाएगा तो इस पर बहुत ही अच्छा से यह लिखा गया है और फुल मार्क्स इसमें मिल सकते हैं। इसलिए मैं चाहती हूँ कि यह आप अच्छी तरह से तैयार कर लीजिए ताकि एग्जाम में अच्छा मार्क्स आ सके। तो प्रदूषण की समस्या निबंध हम किस तरह लिखेंगे, तो यह है प्रदूषण की समस्या पर निबंध। इसकी सबसे पहले भूमिका होती है। तो भूमिका, वर्तमान विज्ञान युग में मानव को जहाँ कुछ वरदान मिले हैं वहाँ कुछ अभिशाप भी मिले हैं। प्रदूषण भी वैज्ञानिक सभ्यता का एक दुष्परिणाम है। इसे सहने के लिए अधिकांश जनता विवश है। प्रदूषण का अर्थ, प्रदूषण का अर्थ है प्रकृति के संतुलन में दोष उत्पन्न होना, न शुद्ध वायु मिलना, न शुद्ध जल मिलना, न शुद्ध खाद मिलना तथा न शांत वातावरण मिलना। कुल मिलाकर पर्यावरण में अस्वास्थ्यकर तत्वों का मिल जाना प्रदूषण है। प्रदूषण के प्रकार, प्रदूषण मुख्यतः चार प्रकार के हैं। पहला पर्यावरण प्रदूषण, दूसरा वायु प्रदूषण, तीसरा जल प्रदूषण, चौथा ध्वनि प्रदूषण और इसके अतिरिक्त भू प्रदूषण भी हैं। तो पर्यावरण प्रदूषण पहला क्या होता है? पर्यावरण प्रदूषण सबसे खतरनाक है। यह प्रकट रूप में दिखाई नहीं देता, लेकिन इसके परिणाम अत्यंत गंभीर होते हैं। उदाहरणतया 19वीं शताब्दी से लेकर अब तक वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में 16% की वृद्धि हो चुकी है। इससे वायुमंडल का तापक्रम बढ़ गया है। यदि यह क्रम चलता रहा तो जीवनदायिनी ऑक्सीजन की मात्रा कम होती जाएगी, हिमखंड हिमखंड पिघल जाएंगे, गर्मी बढ़ेगी, लोग श्वास तथा नेत्र रोग से ग्रस्त होंगे। ये सब दुष्परिणाम धीरे धीरे दिखाई लगे हैं। प्रदूषण का यह पहला चरण है। गर्मी के कारण आकाश पर जमी ओजोन गैस की परत को भी क्षति पहुंची है। इससे वैज्ञानिक बहुत चिंतित हैं, क्योंकि ओजोन मंडल के फटने से सूरज की कुछ जहरीली किरणें सीधे धरती पर पहुंचकर मानव जीवन को नष्ट कर डालेगी। दूसरा है वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण पर्यावरण प्रदूषण का ही एक अंग है। आजकल जैसे जैसे शहरीकरण तथा औद्योगिकीकरण की प्रवृत्ति बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे शुद्ध वायु मिलना भी दूभर होती जा रही है। विभिन्न उद्योगों एवं कल कारखानों के निकले जहरीले धुएं तथा मोटर गाड़ियों के दूषित धुएं के कारण वायु के निर्मल कोष में जहरीले तत्व मिल गए हैं।
मुंबई, कोलकाता जैसे महानगरों में लोगों के लिए सांस लेना भी कठिन हो गया है। महिलाएं बाहर कपड़े सुखाती हैं तो उन पर शुगर मिल का काला धुआं जम जाता है। ये कण जब श्वास के साथ फेफड़ों में पहुंचते होंगे तो क्या न कर डालते होंगे। तीसरा, जल प्रदूषण। जल प्रदूषण का मुख्य कारण औद्योगिकीकरण है। आज कल कारखाने का कारखानों का दूषित जल एक ऐसी समस्या है जिसका कोई समाधान नहीं हो सका। उसे धरती में विसर्जित करो तो धरती प्रदूषित होती है, बाहर छोड़ दो तो नदी, तालाब, नहर तथा अन्य जल स्रोत दूषित होते हैं। प्रायः फैक्ट्रियों के बाहर सरांध भरा जल फैला फैला रहता है, जो वर्षा के समय शेष पानी में घुलकर लोगों के स्वास्थ्य पर हमला करता है। वर्तमान में गले <clears throat> गले, फेफड़े तथा कैंसर रोग के बढ़ने के का, का कारण यही जल प्रदूषण है। चौथा है ध्वनि प्रदूषण। मनुष्य को जीने के लिए शांत वातावरण चाहिए, लेकिन आजकल वातावरण में इतना अधिक शोर है कि बहरेपन और मानसिक तनाव के रोग बढ़ चले हैं। ध्वनि प्रदूषण को बढ़ाने में मुख्यतः कल कारखानों, यातायात, भोंपू, लाउड स्पीकर आदि दोषी हैं। पांचवा है भू प्रदूषण। आजकल वैज्ञानिक संसाधनों का विकास हो गया है। खेती करने के लिए कई प्रकार के कीटनाशकों का छिड़काव किया जाता है। धरती में रासायनिक खादें डाली जाती है, उस पर गंदा धुआं, दूषित जल, रेडियोधर्मी तत्व, परमाणु भट्टियों से निकले घातक तत्व भी धरती में मिलते रहते हैं। इनके कारण भूमि की कोख प्रदूषित हो गई है। उसमें जो खाद्य सामग्री उगती है वह स्वास्थ्य के लिए घातक होती है। दुष्परिणाम, अब इसका क्या दुष्परिणाम होता है? प्रदूषण के परिणाम बहुत भयंकर हैं। इसके कारण व्यक्ति का जीना कठिन हो गया है। नित्य नए रोग पैदा होने लगे हैं। मच्छर, कॉकरोच और दूसरे कीड़ों की सेना ने नई नई समस्याओं को जन्म दिया है। सर्दी, गर्मी और वर्षा का चक्र टूट गया है। कभी बाढ़ तो कभी सूखा, कभी ओलावृष्टि तो कभी तूफान। वातावरण की अशुद्धता के कारण मानसिक तनाव में वृद्धि हुई है। कुछ वर्ष पहले भोपाल गैस कारखाने में से गैस रिस पड़ी थी, जिसके फलस्वरूप हजारों लोग मर गए, कितने ही अपंग हो गए प्रदूषण के कारण। प्रदूषण पैदा होने का मुख्य कारण है अंधाधुंध वैज्ञानिक प्रगति। समृद्धि की होड़ में मानव ने देवता और जंगलों को काट डाला। पहाड़ियां नंगी बूची हो गई है। वातावरण में नमी की कमी तथा गर्मी की अधिकता हो गई है। परिणाम स्वरूप पहाड़ सरकना, भूस्खलन, ओलावृष्टि, मौसम चक्र में असंतुलन जैसे दोष पैदा हो गए। कल कारखानों का अंधाधुंध विकास, नदी तथा आबादी के पास फैक्ट्रियां लगाना, कारखानों के दूषित विकास को समेटने की व्यवस्था न कर पाना, परमाणु भट्टियों से निकले जहरीले तत्वों को नष्ट न कर पाना आदि अन्य कारण है। समाधान, सब तरह के प्रदूषण से बचने के लिए आवश्यक है कि सभी विकास योजनाएं सुविचारित तथा सुनियोजित हो। आवासीय वस्तु तथा नगरों में घने पेड़ लगाए जाएं, हरियाली की मात्रा बढ़ाई जाए, राष्ट्रीय वन संपदा का तेजी से विकास किया जाए, कल कारखाने आबादी से दूर हों, प्रदूषण को रोकने के लिए कठोर नियम बने, तभी यह धरती सुखमय बन सकेगी। तो आशा है आप लोगों को सब समझ में आ गया होगा। बहुत ही अच्छा यह निबंध है, इसको तैयार कर लीजिएगा। और आप मेरे devz nagri चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी। धन्यवाद।